चलिए, सबसे पहले आप सभी को जय हिंद। कैसे आप सभी लोग? बढ़िया। तो आइए, ये आपका एक तरीके से इंटरव्यू कंडक्ट करा रहा हूँ काफी दिनों के बाद, क्योंकि उतना टाइम नहीं मिल पाता। हम सिलेक्शन कराते, बच्चों से बात करते हैं, तो जब उनका टाइम फ्री होता है उस वक्त मेरा नहीं हो पाता, और जब मेरा होता तो उस वक्त उनका नहीं हो पाता। बट किस्मत से हम लोग इस बार मिल पाए हैं। अभी हालांकि दो तीन बच्चे और है, एक बच्चे का पुलिस वेरिफिकेशन है तो वो चले गए वेरिफिकेशन के लिए, उनका कल इंटरव्यू कंडक्ट कराएंगे। तो यहाँ आपके सामने रंजीत जी है ना, तो इनका कुछ लाइफ के बारे में अपन लोग जानेंगे और आपके लिए क्या-क्या हेल्प हो सकता है ना, इससे रिलेटेड हम लोग इनसे बातचीत करेंगे। चलिए ओके, तो सबसे पहले रंजीत आपका स्वागत है बेटा, कैसे हो आप सब लोग? बढ़िया हो आप? ये बताइए पहले, आप अपना अनम्यूट कर लेना, शायद आप म्यूट पे हो।
Yes sir, good morning sir. Yes sir, आवाज आ रहा है सर?
हाँ जी बोलिए।
Good morning sir.
Good morning, good morning. कैसे हैं आप पहले बताइए? बढ़िया है।
सर बढ़िया है सर।
और कहाँ से हैं आप? मतलब आपका नाम, अपने माता पिता का नाम, आप कहाँ से हैं?
सर हम West Bengal से हैं।
ओके
उम, मेरा नाम रंजीत पाठक है और मेरे पापा का नाम राजन पाठक है।
ओके ओके। तो जैसे ना कुछ बच्चे क्वेश्चंस डाउट रहता है, मतलब कि तैयारी से रिलेटेड जो कर रहे होते हैं या जो कर चुके रहते हैं, बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो काफी दिनों से तैयारी करते हैं, सक्सेसफुल नहीं हो पाते, क्योंकि बहुत सारा रीजन, उसका एक रीजन ये भी होता है कि लिमिटेड सीट होता है, तो एवरीवन कांट गेट it, तो सभी लोग नहीं हो सकता पॉसिबल।
हम्म।
बट हाँ, जो कमियां रह जाती है उसको सुधार कैसे किया जा सकता है और बेहतर कैसे बनाया जा सकता है। तो मेरा मेन फोकस इस इंटरव्यू का यही रहेगा कि बच्चों को कुछ फायदा हो, रेदर देन कि मैं आपके बारे में बात करूं, आप मेरे बारे में बात करूं ना। तो हम लोग इस इंटरव्यू को एक सही डायरेक्शन में ले जाते हैं। तो सीधे पॉइंट पे आते हैं, पॉइंट टू पॉइंट मैंने दस पॉइंट मेंशन किया जिससे रिलेटेड मैं आपसे कुछ पूछना चाहूंगा। जैसे कि what inspired you to press your pursue your choose defence category, यानी कि आप डिफेंस कैटेगरी में आने के लिए मतलब आपको कहाँ से इंस्पिरेशन मिला, आप इधर क्यों आने की सोचे, क्योंकि बहुत सारी यहाँ पे एग्जामिनेशन चलती रहती है इंडिया में, आप किसी कैटेगरी में जा सकते थे, एक रेस्ट्रिक्टेड कैटेगरी क्यों आपने चूज किया?
सर देखिए, बे- एक जब मैं जब सेवन एट क्लास में था तो मैं मैं जिस मतलब हम जिस इलाका में रहते हैं यहाँ से मतलब हर एक घर से मान के चलिए एक ना एक डिफेंस में हर एक घर के बच्चे हैं ही। मतलब बोलिए बीएसएफ बोलिए, एसएससी जीडी बोलिए, पुलिस बोलिए, मतलब हर एक डिफ- तो एक अपने आप में एक पैशन टाइप का आ जाता है और देश का सेवा करने का मौका सर मिल रहा है तो इससे ज्यादा बड़ा बात क्या हो सकता है।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल
तो वही, और हाँ सर, और सभी दोस्त जा रहे हैं, ये इंस्पायरेशन सब। और सबसे बड़ा बात है माँ बाप भी सपोर्ट करते हैं कि आप जाइए देश का सेवा कीजिए। तो ये कहीं ना कहीं बचपन से ही मन में आ जाता है, तो जिसके कारण हम लोग एक वे बना लेते हैं जाने के लिए कि जाएंगे तो डिफेंस में ही जाएंगे। और इसका जो सबसे बड़ा बात है सर, जो वर्दी जो सब कोई नहीं पा सकता सर, ये बहुत लकी लोग ही इसको।
बिल्कुल, ये बात बिल्कुल सही है कि अगर आप ना वर्दी की बात करो तो इस देश के प्रधानमंत्री के पास भी इतना पावर नहीं कि उस वर्दी को मतलब सही तरीके से पाया जा सके, अगर उनका एज जा चुका या वो उस फिजिकल फिटनेस को या रिटर्न को क्वालिफाई नहीं कर सकते।
हाँ सर। हाँ। हाँ सर।
तो ये बड़ा यूनिक चीज है कि इस वर्दी को ना पाने की हिम्मत चाहिए, हौसला चाहिए और एक उम्र में ही आप पा सकते हैं, वरना आपकी एज चली गई तो आप कितना भी कोशिश कर लोगे आप नहीं पा सकते। अ, तो दूसरे क्वेश्चन पे आते हैं रंजीत जी कि अ, आपके सामने जब आप अ, तैयारी कर रहे होंगे तो जाहिर सी बात है, जैसे आपने बोला कि आपके आसपास सभी लोग फौज से रिलेटेड हैं, तो कभी-कभी ऐसा होता है कि आपके पर भी एक प्रेशर सा महसूस होने लगा यार कि हमारे घर से फौज में नहीं या मैं क्यों नहीं हूँ, तो इन सभी प्रेशर को आप हैंडल कैसे करते थे या इन्हीं पैशन को, इन्हीं प्रेशर्स को आप मोटिवेशन लेते थे, मतलब इसको कैसे आप एक्सप्लेन करेंगे?
हाँ सर। सर देखिए, एक बात बोलूँ तो मैं 2019 में एचएस मतलब एचएस पास आउट हूँ, ट्वेल्थ क्लास।
हम्म।
और जब मैंने जब मेरा अ, मई, मेरे को आज भी याद है, मई के लास्ट में जब मेरा रिजल्ट आया था तो मैं प्रोसेस को नहीं जानता था कि कैसे क्या करना है। जैसे सभी लोग बोले कि फॉर्म भर दो, हम भी फॉर्म भर दिए और लगे, मतलब नॉर्मल से तैयारी, कोई हाई लेवल की तैयारी नहीं, नॉर्मल से तैयारी किए और एग्जाम दिए, एग्जाम निकल गया। उस समय मैंने रिटन क्लियर किया, पीएफटी क्लियर किया, मेडिकल क्लियर किया और लास्ट में सर जाके मेरिट में आउट हो गए। फर्स्ट टाइम था मेरा।
हम्म।
तो जब ये हो गया तो फिर भी मैंने हार नहीं मारा, बोला कि सेकंड टाइम हम जरूर तैयारी करेंगे। तो जब मैंने तैयारी किया, अच्छा से किया, तब उस समय कोरोना आ गया, जिसके कारण वैकेंसी नहीं आया सर।
हम्म।
और मैं चूक गया, मेरे को लगा कि अब मैं नहीं ज्वाइन कर सकता डिफेंस। तो और लास्ट ये मेरे को मौका मिला जहाँ मैंने अब अच्छे से मेहनत करके मैंने कंटिन्यू रखा पढ़ाई को अपने, म- कि मेरे को कैसे भी करके निकालना ही है, हौसला रखा बस। और लास्ट में सर पा ही गया।
बिल्कुल, क्या बात है। और एक तो बड़ा अच्छा लगता है, मैं सच बताऊं आप लोगों से बात करके, डिफेंस के स्टूडेंट का मतलब जब आप मिलते हो या जैसे आपको मैं देख रहा हूँ ना, एक अलग सा फील होता है यार।
हाँ सर।
मैं सच बताऊं, जितना पॉजिटिविटी आप लोग के अंदर जुनून होता है ना, उतना डिफेंस के पढ़ाने वाले टीचर्स के अंदर भी होता है।
हाँ सर।
मैं ऐसा महसूस करता हूँ और सभी टीचर को देखता हूँ तो काफी डिफरेंसेस देखने को मिलते हैं डिफेंस के कैटेगरी के टीचर और अदर। ओके, तीसरे पॉइंट पे आते हैं कि अ, जब आप प्रिपरेशन कर रहे होगे, रूटीन जो आप फॉलो करते होगे, तो एक ना रेगुलर रूटीन से आपको हट के जाना होता है। आप फिजिकल की बात कर लो, मेडिकल की बात कर लो, खान पीन, पढ़ाई लिखाई, तो अपना जो रेगुलर स्टूडेंट लाइफ जीते या सोशल मीडिया बहुत यूज करते, उन सभी रूटीन, रूटीन को कैसे आप मतलब संभालते थे?
हाँ सर।
बड़ा मुश्किल होता है क्योंकि मैं भी कभी-कभी आपको सच बताऊं तो रील देखने बैठता हूं तो एक घंटा गुजर जाता है, तो बड़ा मुश्किल हो जाता है। लेकिन फिर भी एक आदमी जब एज होता है तो आदमी समझने लगता है कैसे कंट्रोल करना है। आपके एज में कैसे आप कंट्रोल करते थे इन सब चीजों को, जैसे सोशल मीडिया हो गया और फालतू जंक फूड्स होते हैं लोग खाते हैं, फिजिकल अपना खराब कर लेते हैं, मेडिकल और मेंटली प्रेशर बेसिकली।
हाँ सर, देखिए सर, सोशल मीडिया के लिए एक ही मंत्र है, क्योंकि वो तो दूर नहीं किया जा सकता। तो जब मैं यूज कर लेता तो उसको एक लॉग आउट सिस्टम है, जो लॉग आउट कर देंगे ना नोटिफिकेशन आएगा ना देख पाएंगे। तो जिस समय पे मैं खाली होऊंगा, एक घंटा या दो घंटा, दो घंटे ही चलाऊंगा लेकिन कंटिन्यू चला के उसके बाद लॉग आउट कर दूंगा, ना नोटिफिकेशन आएगा ना उससे मेरे को परेशानी होगा। और रहा बात मेरा कॉलेजेस वगैरह है, तो जब मैं, मैं रात में ही मेरे को फ्री टाइम मिलता तो रात में एटलीस्ट मैं इतना जानता था कि दो घंटा ही पढ़ेंगे लेकिन एनफ, वही मतलब अच्छे से दो घंटा देंगे। तो ये नहीं कि सर चार घंटा पढ़े या पाँच घंटा पढ़े तभी निकलेगा, दो घंटा ही पढ़े लेकिन एग्जैक्ट पढ़े और सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़े।
बिल्कुल।
क्योंकि बच्चे लोग को, मैक्सिमम बच्चे लोग को पता ही नहीं है कि एग्जाम में आता क्या है। वो लोग जेई लेवल का मैथ्स बनाने लगते हैं, फिजिक्स बनाने लगते हैं, तो उससे कोई फायदा नहीं है।
बिल्कुल।
हाँ सर, तो मैक्सिमम टीचर्स भी गलत पढ़ाते हैं और स्टूडेंट भी गलत पढ़ते हैं।
सच्चाई है। और
तो सबसे पहला बात है कि स्टूडेंट को अपना टीचर को भी सिलेक्ट करना होगा कि कौन सा टीचर बेस्ट मतलब वे पे पढ़ा रहे हैं, सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ा रहे हैं कि नहीं।
बिल्कुल। अच्छा, सबसे बड़ी अच्छी चीज बात ने कह दी बात, मैं सच बताऊं इस पे मुझे बात करना चाहिए।
हाँ सर।
जैसे कि एक जो सोशल मीडिया है ना, आप कोई भी, जैसे कि मैं ही आपको बोल दिया कि सोशल मीडिया छोड़ दो, तो इतना आसान नहीं इसको इग्नोर करना, क्योंकि ये ना हमारे लाइफ स्टाइल में पार्ट बन चुका है इसका।
हाँ सर, छोड़ना सर।
तो इसका सबसे आसान तरीका है कि आप लॉग आउट कर दो या एप्लीकेशन कुछ देर के लिए हटा दिया करो। क्योंकि बीच में मुझे सच बताऊं, मुझे भी लत लगी हुई थी गेम वगैरह खेलने का, तो मैं भी पबजी वगैरह बहुत खेलता था बीच में। लेकिन मैंने यही किया था, मैं भी उसको अनइंस्टॉल कर दिया था। जब अनइंस्टॉल कर देते तो मैं ये नहीं कहूंगा कि पूरा हंड्रेड परसेंट आप इससे दूर हो जाते, लेकिन हाँ आपका बहुत कुछ सही हो जाता है। तो ये बहुत अच्छा आइडिया आपने दिया सोशल मीडिया से कंट्रोल होने का, क्योंकि इग्नोर तो बिल्कुल नहीं कर सकते आप, ये इतने मतलब रेगुलर लाइफ स्टाइल में आपके आ चुका है।
हाँ सर।
और मुझे लगता है कभी कभी कि इग्नोर इतना ज्यादा सोशल मीडिया को करना भी नहीं चाहिए, क्योंकि कुछ न कुछ उसके फायदे भी होते नुकसान भी। जैसे कि आप यूट्यूब के भी एक तरीके से सोशल मीडिया के तरीके से कंसिडर कर सकते हैं, हालांकि है नहीं, बट हाँ उसके एक पैटर्न को फॉलो करता है ये। तो बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जो यूट्यूब से प्रॉफिट भी लेते हैं, पढ़ते, और बहुत सारे बच्चे होते हैं इसी चक्कर में फंसे रह जाते हैं। तो हर चीज का पॉजिटिव निगेटिव है, आप उसको पॉजिटिव कैसे निकाल सकते हैं, ये आपकी थोड़ी जिम्मेदारी बनती है। आते हैं हम लोग चौथे पॉइंट पे कि आप जब करते थे मतलब प्रिपरेशन वगैरह, तो आपको टाइम टेबल क्या फॉलो करते थे, मतलब सुबह उठना, फिर कितने बजे जगना, सोना, ये सारी चीजें क्या रहती थी आपकी यूजुअली?
सर देखिए, अगर ऐसे बोले तो सुबह मेरा मतलब शुरू से ही जब नाइन टेन क्लास में थे तो सभी दोस्त मतलब माठ में दौड़ने रनिंग के लिए जाते थे। तो मैं भी कहीं ना कहीं ए, मतलब साढ़े चार से पाँच बजे तक फिक्स रहता था कि जाना है। और <clears throat> साढ़े छः सात बजे तक घर आके ए, नहा के फ्रेश होके अपना नाश्ता वगैरह करके उसके बाद जो स्कूल लाइफ में थे तो स्कूल साढ़े आठ, हम लोग का थोड़ा स्कूल थोड़ा सा दूर था यहाँ से दस किलोमीटर के आसपास, तो हम लोग के इधर लोकल ट्रेन था वहीं से जाना पड़ता था। तो मतलब मान के चलिए आठ सा- साढ़े आठ कॉलेज बोलिए स्कूल, तो जाने के लिए आठ से आठ बजे जाएंगे और सर मन पूरा स्कूल का अगर रूटीन फॉलो करें तो घर आते थे पाँच, शाम को चार या पाँच बज जाता था। अब वहां से आने के बाद तुरंत सो जाते थे कि रात में, क्योंकि दिन में तो सर कुछ कवर करने के लिए टाइम नहीं मिलता था, जो पढ़ना था स्कूल कॉलेज का ही पढ़ाई रहता था। च- पाँच छः बजे तक घर आके तुरंत सो के कुछ खा के फिर रात को नौ या दस बजे से पढ़ने बैठ जाओ। <clears throat> कोई अगर अम, इस- स्कूल का टास्क है तो उसको कंप्लीट करके उसके बाद जो अलग से जो एक्स्ट्रा जिस चीज के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं उसके लिए एक्स्ट्रा टाइम देते थे। एटलीस्ट सर बारह बजे के पहले सो जाना है क्योंकि फिर सुबह उठना था। यही टाइम में मतलब मेन कवर करते थे जो पढ़ाई का जो शेड्यूल है।
बिल्कुल। और दूसरा चीज जैसे कि हमारे मम्मी पापा भी बोला करते थे सुबह उठने से फायदा होता है, तो जो बच्चे ना लेट नाइट सोते हैं या सोचते हैं कि रात को बहुत अच्छी पढ़ाई होती है, तो मैं आपको एक चीज बताऊं, बहुत बड़ी ये मिथ्या है और बहुत सारे लोग इसको प्रमोट भी करते हैं कि करना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है वो, बट आप उसका प्रॉफिट देखना।
हाँ सर। हाँ सर।
मैं इसको नहीं कह रहा हूँ इसमें कुछ गलत है रात को ज्यादा देर तक जग रहा है पढ़ना, हो सकता है किसी का अपना शेड्यूल हो, वो रूटीन पे फॉलो करता हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं, बट आप कभी इस चीज को फील करना, आप कभी ना सुबह पांच बजे जग के देखो, आपको ऐसा लगेगा कि आपको चौबीस घंटा नहीं मिल रहा, आपको तीस घंटा मिल रहा है एक दिन में। मतलब अगर आप रेगुलरली चौबीस घंटा एंजॉय करते हैं ना, आपको तीस घंटे जैसी फीलिंग होगी। सच में जो बंदा सुबह उठता है, जैसे कि मैं भी खुद उठ जाता हूँ पांच बजे तक, तो ऐसा लगता है ना पूरे दिन में कितना ज्यादा काम हमने कर लिया और आराम से पूरा टाइम बचा, अभी हम अपने आप को भी टाइम दे सकते हैं। तो ये सुबह जगने की बहुत जल्दी, बहुत जरूरी आदत डालने।
हाँ सर, जब मैं भी कभी कभी दस बजे सो को उठता हूँ तो मतलब फ्रेश वगैरह होते होते बारह बजे लगता है कि आधा दिन ही कट गया, ऐसा फील होता है सर।
हाँ बिल्कुल। बिल्कुल। अब चलते हैं हम लोग पांचवें पॉइंट पे थोड़ा सा बात करते हैं कि सबसे ज्यादा चैलेंजिंग क्या आपको लगा इस पूरे मतलब आपके जर्नी में तैयारी करने में कि यार इसने मेरे को रुला दिया, मतलब परेशान कर दिया, मेंटली मैं बहुत परेशान हो गया।
सर हम एक्चुअल में हमेशा इसी परेशानी में रहे कि मतलब सब चीज क्लियर करने के बाद मेरिट क्यों, क्योंकि इस वक्त भी हम यही परेशान थे। मतलब मेरे को हमेशा लगता था कि हम सब चीज क्लियर कर ही लेंगे जैसे भी, जस्ट मेरिट में ही अटक जाते थे। तो मेरे को यही हमेशा टेंशन रहता था कि सब कर लेंगे मेरिट, तो मेरा कहीं ना कहीं फिर माइंड चेंज हुआ कि अगर हम बेस्ट अगर स्कोर करें तो हम्म, कभी नहीं अटक सकते। तो सबसे ज्यादा चैलेंजिंग ये रहा। उसके बाद सर प्रेशर ये भी दिन रात यही सोच में लगते थे कि कब अब मतलब अपने सब पैरों पे खड़ा होंगे, कब ड्रीम पूरा होगा, कहीं ड्रीम पूरा हो कि नहीं हो। तो सर सबसे ज्यादा चैलेंजिंग ये रहता है कि जा पाएंगे कि नहीं, सबसे बड़ा ये था।
बिल्कुल, दिमाग में घूमती होगी बातें, मतलब हाँ होता है एक टाइम, हाँ बिल्कुल।
हाँ सर, हमेशा। सर और बीच में कोरोना आ गया तो उसके कारण तो लगता था कि अब लगता है कभी सपना ही पूरा नहीं होगा।
वहां पे मतलब उस समय सर बचाए तो सभी ब, सर बहुत बच्चों का नुकसान हुआ कोरोना में।
चलिए खैर, ये तो बात है, बहुत बच्चों का नुकसान हुआ। और अब उसमें अब हमारा कुछ भी रोल या आपका भी नहीं, शायद बच्चे भी कुछ चाह के भी नहीं कर सकते थे।
हाँ सर।
ऐसे सिचुएशन में हम इसको यही कर सकते हैं कि कभी-कभी जैसे भगवान के ऊपर नहीं डाल देते, जो होगा देखा जाएगा। तो ये कोरोना वाला सिचुएशन ऐसा ही था कि अब छोड़ दो उसको, बारे में क्या ही मतलब बहुत नुकसान हुआ लोगों का।
हाँ सर।
खैर ओके, तो चलते हैं भैया छठे पॉइंट पे हम लोग, कि आप मतलब अपने आप को मोटिवेटेड कैसे रखते थे? क्योंकि मैं एक चीज देखता हूँ, कोई भी आदमी कुछ भी काम करता है तो एक टाइम के बाद उससे बोर होता है या डीमोटिवेट होने लगता है या फिर उससे इंटरेस्ट खत्म होने लगता है कि यार एक हफ्ता पढ़ ले फिर थोड़े दिन बाद मन करता है कुछ और कर लेते हैं। तो कॉन्टिन्यूटी जो होती है सबसे इंपॉर्टेंट है, लेकिन उस कॉन्टिन्यूटी को मेंटेन करने के लिए आप क्या मोटिवेशन के तौर पे फील करते थे, समझते थे? क्योंकि ये जरूरी है मोटिवेटेड रहना पूरी होल जर्नी में, अदरवाइज आपका एनर्जी डाउन होगा, फिर आप डीमोटिवेट होगे तो आपका काफी लॉस होता है फिर बीच में टाइम।
हाँ सर। तो सर देखिए, पहले तो जैसे कि पढ़ाई स्टार्ट किए तो दो तीन दिन पढ़ने के बाद लगता था कि ए बहुत हो गया, ज- बाद में देख लेंगे, एक दिन बाद देख लेंगे। लेकिन सर कभी कभी मतलब जैसे मान लीजिए एग्जाम सामने आया, मतलब ऐसा नहीं है कि मैंने सिर्फ Navy का एग्जाम दिया, एयरफोर्स भी दिया, कोस्ट गार्ड भी दिया, तो कहीं कहीं थोड़ा सा से चूके। तो सर कहीं लगता है जैसे मान लीजिए सर कोई अ, जैसे टीचर आप ही जैसे पढ़ा रहे हैं, तो एक्चुअल में मैंने वहां देखा कि आपका मतलब जैसे कंटेंट है या वहां से उस टाइप का सम्स एक्चुअल में मेरे को मिल रहा है, और जहां से मेरे को सॉल्व करने में बहुत इजीली परेशानी नहीं होता था। तो मैं एक तरह से मोटिवेट रहता था कि ए, जब टीचर इतना मेहनत करके पढ़ा रहे हैं, टीचर सुबह पाँच बजे क्लास लेने चले आ रहे हैं, शाम को ए, रात ए, मतलब रात रात भर जग के पढ़ा रहे हैं, तो हम लोग क्यों नहीं, हम एक्चुअल में तो फ्यूचर हम ही लोग को बनाना है। और सर मोटिवेशन ये भी रहता था कि सर ए, थोड़ा सा हम लोग तो हायर क्लास के फैमिली से बिलोंग नहीं करते, मिडिल मिडिल क्लास का फैमिली से हम लोग बिलोंग करते हैं, तो जिसके कारण घर का भी सिचुएशन से हम लोग को मोटिवेट होना पड़ता था। और अपना तो फ्यूचर है ही सर, क्योंकि सर एज बढ़ते जा रहा है, तो मोटिवेशन आना। और जैसे कि और सर जब जैसे पढ़ते थे ना तो साइड में पेपर पे या कागज पे लिख लेते थे कि फोकस करना है अपने गोल पे, तो ध्यान अगर भटका मान लीजिए सर नींद आए तो वहां पे देखते थे कि नहीं नहीं अभी कंटिन्यू रखना है, छोड़ना नहीं है।
बिल्कुल, ये बड़ा अच्छा आइडिया है। हम लोग भी जब पढ़ते थे ना तो दीवार वगैरह पे या कहीं ना ये जरूर लिखना चाहिए।
हाँ सर।
और ना ये नहीं कि अब पोस्टर लेते आए कि ये लवर डिफेंस लवर डिफेंस ये नहीं, अपने हाथों से लिखिए और कुछ ऐसा लिखिए जो चुभे आपको और मतलब आपको याद दिलाए कि आप क्यों ये काम कर रहे हो।
हाँ सर।
और जब तक आपको ये बात याद रहेगा ना कि आपको ये क्यों कर रहे हो, तब तक आप मोटिवेटेड रहोगे। और जिस दिन आप उसका मकसद भूल गए ना, फिर आप डाइवर्ट हो जाओगे, फिर रोकना बड़ा मुश्किल हो जाएगा आपके लिए।
हाँ सर।
तो फिर अब चलते हैं हम लोग आगे। यहाँ पे एक सातवें पॉइंट पर लोग बात करते हैं कि आप कहाँ से एडवाइस लिया, किससे इंस्पायर हुए बेसिकली, किसी एक पर्सन या फिर किसी एक लाइफ स्टाइल या आप कह सकते हो मूवी, मतलब कुछ भी हो सकता है, ये इंस्पिरेशन का कोई लिमिटेशन नहीं है। तो फिर आप किससे इंस्पायर हुए थे सबसे पहले, मतलब जैसे आपने बोला हम लोगों ने बोला फॉर्म भर दिए भर दिए, तो किन लोगों ने और आपको क्यों लगा कि ये फॉर्म भरना चाहिए, ये थोड़ा सा अगर एक्सप्लेन करें तो।
सर नेटवर्क इशू हो रहा है।
चलिए आओ। ओके ओके, कोई बात, हाँ नेटवर्क इशू मेरी तरफ से था एक्चुअली। <laughs> तो मैं ये कह रहा था कि जैसे कि आपका इंस्पिरेशन कौन था, कौन मतलब किससे आप इंस्पायर्ड हुए थे, कोई भी मतलब फॉर्म भरने में कह दीजिए या आगे की जर्नी को कंटिन्यू करने का सोचे कि यार डिफेंस में जाना है। आपने हालांकि बोला कि आपके गांव के बहुत सारे लोग इसमें हैं, लेकिन फिर भी कभी-कभी एक पर्सनल एक पर्सनैलिटी से हम लोग अट्रैक्ट होते हैं या उनसे इंस्पायर होते हैं पर्सनली, सिर्फ एक दो से।
हाँ
तो अगर आप बिना नाम के बताएंगे तो भी, बट हाँ अगर कोई है तो जरूर बताना चाहेंगे।
सर देखिए सर, एक्चुअल बोले तो मैं सबसे अगर इंस्पायर हुए तो मेरे क्लास का एक फ्रेंड था,
हम्म।
उसी ने वही मेरे मतलब मान के चलिए कि सर इंस्पायर्ड किया कि हाँ हम लोग मतलब क्या इसका खासियत सर बताया कि मतलब क्या, और वो खासियत हम देखे भी सर, बहुत ऐसा ऐसा जगह है सर कि जहाँ देखे कि मतलब डिफेंस क्या चीज है सर। उसके बाद सर अ, हम तो एनसीसी भी किए हैं सर, तो वहां तो एनसीसी में कैंप में हम लोगों ने देखा है क्या डिसिप्लिन होता है, क्या एक एकता क्या होता है, यूनिटी क्या है सर। तो ये सबसे बड़ा इंस्पायरेशन रहा सर लाइफ में, क्योंकि स्कूल में सर जब हम लोग सेवन एट क्लास में थे तो मालूम नहीं था कि डिफेंस क्या होता है, बट जब एनसीसी ज्वाइन किए वहां पे डिसिप्लिन देखे कैसे काम होता है सर, कैंप गए, सबसे बड़ा इंस्पायरेशन वही था। और सर सबसे मेन अगर रोल बोले तो सर इसमें मेरा एक दोस्त क्लास का था, वही सबसे बड़ा मेन रोल, उसी का मेन रोल है सर इंस्पायरेशन का।
चलिए ओके, काफी अच्छा चल रहा है, आप आप जवाब भी बहुत अच्छा दे रहे हो, मतलब मुझे सच बता रहा हूँ बहुत अच्छा लग रहा है आपसे बात करके। तो आगे बढ़ते इसी के साथ साथ कि मतलब कि अ, अ, जब आप तैयारी करने जाते हैं तो एक नॉर्मल स्टूडेंट होता है जो अदर एग्जामिनेशन की तैयारी करता है या फिर आप करते हैं या कोई एकेडमिक की पढ़ाई करता है, तो आपको क्या लगता है कि दोनों के एग्जाम में, खासकर कॉम्पिटिटिव एग्जाम की मैं बात करूंगा, क्या डिफरेंस है? जैसे आप एकेडमिक करते हैं, हम ट्वेल्थ पास होते हैं तो हमें लगता है यार जैसे ट्वेल्थ हम पढ़ के पास हुए तो वैसे ये निकलेगा, क्या ये कहना सही है या फिर नहीं, कंपटीशन बिल्कुल अलग है और ये अलग है?
नहीं सर, वो पूरा ही अलग है, ये पूरा ही अलग है, क्योंकि सर एक यहाँ पे ऐसा ऐसा कंडीशन है कि जो अगर एक्चुअल बोले तो जो एक लड़का नाइन्टी परसेंट पाया है और एक लड़का ट्वेल्व में फोर्टी परसेंट पाया है, और वहाँ पे नाइन्टी परसेंट वाले बच्चे बहुत सारे फेल हो जाते हैं, क्योंकि एक्चुअल में तो नाइन्टी परसेंट जो पाया है उनको उन्हीं को सीट मिलना चाहिए, मतलब ऐसा लोग समझते हैं। लेकिन सर वहाँ पे थर्टी फाइव परसेंट वाला चालीस परसेंट वाले बच्चा पाया, क्योंकि सर यहाँ पे वहाँ पे तो सर पेपर लिखना है, मान लीजिए कोई एक्स्ट्रा चार लाइन लिखा, कोई दस लाइन लिख रहा है, और यहाँ पे हो सकता है कि उसका उस समय कोई फैमिली प्रॉब्लम ऐसा रहा कि मेंटली वो उसका मेंटली कुछ डिस्टर्ब रहा तो उसके कारण पेपर नहीं, तो जी उसके बेसिस पे लड़के को हम ए, मतलब चैलेंज नहीं कर सकते या लड़के को कुछ नहीं बोल सकते। और यहाँ कॉम्पिटिटिव है, यहाँ पे माइंड का शार्पनेस है सर, टाइम कितना आप मैनेज कर रहे हैं, कितना मतलब जल्दी आप बेसिक नॉलेज को पकड़ रहे हैं, सबसे मेन होता है सर रोल बेसिक नॉलेज का। बेसिक नॉलेज जिनका क्लियर है उन वो कॉम्पिटेटिव हमेशा क्लियर करेंगे सर।
बिल्कुल
बेसिक नॉलेज का मेन रोल यहाँ पर है टाइम मैनेजमेंट का।
बिल्कुल। और यही दोनों चीज को कॉम्पिटिटिव एग्जाम को अलग बनाती, क्योंकि हम मैं हमेशा कहता हूँ जब हम लोग बोर्ड का एग्जाम देते हैं ना, तो किसी भी चैप्टर को जैसा हमने पढ़ा मैथ का कोई ट्रिग्नोमेट्री पढ़ा, तो ट्रिग्नोमेट्री का मैथ में तो ज्यादा नहीं है बोल सकते, बट हाँ जैसे इंग्लिश में कोई एक नॉवेल पढ़ लिया, हिस्ट्री में कोई एक टॉपिक पढ़ लिया, तो उस पर हम लोग ना अपने मन से एक्स्ट्रा बहुत सारी चीजें लिख सकते हैं जिससे स्कोर बढ़ जाता है।
हाँ सर।
अब वहां पे जो जितना एक्स्ट्रा लिख लेता है उस हिसाब से स्कोर करता है अपना। अब जब कॉम्पिटिटिव एग्जाम की बात आती है तो यहाँ पे सटीक नॉलेज चाहिए आपको, ये आता है या नहीं आता, एक सेकंड में एक लाइन में क्लियर करना है। उसमें ये नहीं कि कौन ज्यादा बता दे रहा है, कौन कम बता दे रहा है, कौन ज्यादा जान रहा है, कौन कम जान रहा है, ये सारी चीजें वहां फेल हो जाती है। इसलिए बहुत डिफरेंस क्रिएट कर देता है। और दूसरा जैसे इन्होंने बताया टाइम मैनेजमेंट, टाइम मैनेजमेंट बड़ा इंपॉर्टेंट चीज है। आपको कितना नॉलेज है ना, ये कभी भी आपका एग्जाम में सिलेक्शन होना नहीं होना ये डिसाइड नहीं कर सकता। नॉलेज अलग चीज होता है, आपका एकेडमिक अलग चीज है, और कंपटीशन में जब आते हैं ना with in that limit time, उस फ्रैक्शन ऑफ टाइम के अंदर आपका दिमाग कितना काम किया। अगर आप मेंटली डिस्टर्ब हो आपके परिवार की वजह से या किसी भी वजह से हो सकता है आपका सेंटर बहुत दूर चला गया है, तो आपका एग्जाम खराब हो सकता है, भले आप कितने भी नॉलेज वाले हो। और वहीं पे कोई बहुत स्टेबल माइंड का जाएगा लड़का, वो तुरंत हिट कर जाएगा आपसे एक दो क्वेश्चन एक्स्ट्रा। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट बात है वैसे। तो हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ सर, और एक सर बात था कि सर सब्जेक्ट में सर सभी सब्जेक्ट का नॉलेज बहुत जरूरी है, क्योंकि कोई बच्चा इंग्लिश बहुत अच्छा है, मैथ बहुत अच्छा है।
हाँ कॉम्पिटेटिव एग्जाम में सभी सब्जेक्ट चाहिए।
हाँ सर।
बिल्कुल बिल्कुल। तो फिर अभी हम लोग आगे बढ़ते हैं नौवे पॉइंट पे, क्योंकि मैंने दस पॉइंट डिस्कशन करने का सोचा और बहुत सटीक पॉइंट इसलिए रखा ताकि बच्चों को हेल्प हो।
हाँ सर।
और आप बाकी काफी कॉन्फिडेंसली जवाब दे रहे हो यार, मजा आ गया, सच बता रहे हैं। तो नाइन्थ पॉइंट बात करेंगे कि अब जब आप तैयारी कर रहे थे तो आपके जाहिर सी बात है पूरी जर्नी में, क्योंकि आप काफी टाइम से ट्राई कर रहे हो कोरोना के पहले से, तो कुछ आ, कुछ मेमोरेबल पॉइंट अचीवमेंट कुछ आप बीच में बहुत यादगार बनाओ, मतलब आपसे पढ़ाई से रिलेटेड कि यार मजा आ गया या फिर बहुत बुरा लगा, कोई बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपको हिट किया हो या आपको याद हो अभी तक जब से आप तैयारी स्टार्ट किए थे।
सर जब तैयारी किए थे तो सबसे पहले मेरे को याद है कि जब ना Navy का जब नाम सुने तो मैं, हम लोग के इधर एक कॉलेज स्ट्रीट है कोलकाता, मैं एक बुक लेने गया था। तो वहाँ पे जब और सभी स्टूडेंट गए थे तो और भी वो लोग अलग अलग बुक ले रहे थे, तो वो लोगों ने मेरे से पूछा कि Navy का ही बुक क्यों ले रहा है और सब भी तो कॉम्पिटेटिव का बताते हैं। तो हम बोले कि देख भाई, उस समय मेरा फोकस था कि एक ही एक ही कैटेगरी को हम चूज करेंगे लेकिन अच्छे से चूज करेंगे। तो उसको जब मैंने लिया और ए, सर मैंने उससे थोड़ा बहुत पढ़ा बुक से, सबसे पहला मेरा जर्नी था सर। पढ़े तो जब मेरा सर जब निकला ना मतलब रिटर्न, तो हम सबसे ज्यादा खुश हुए थे उसी समय कि मैंने बिना किसी ए, से मतलब ज्यादा इसके टॉपिक के बारे में डिस्कशन किए, एग्जाम का पैटर्न जाने, मैंने मतलब एग्जाम को उतना अच्छे से क्वेश्चन नहीं जाने, क्योंकि सर 2019 के समय थोड़ा सा अ, मतलब क्या बोले तो सर गाइडेंस उस समय बहुत, अभी तो सर यूट्यूब में बहुत गाइडेंस है, मतलब ए, बहुत सारा मिल, लेकिन सर उसमें भी हम लोग को चूज करना है कि कौन परफेक्ट गाइडेंस, कौन, बहुत सारा प्लेटफॉर्म अवेलेबल है, लेकिन हम लोग को गाइडेंस लेने के लिए तो आप स्टूडेंट चूज करेगा कि क्या उसको सही लग रहा है क्या गलत है, वो खुद समझेगा। तो वही सबसे पहला सर मेरे को सबसे खुशी हुआ था कि रिटर्न मेरा निकला। उसके बाद सर मैंने कभी नहीं सोचा था कि फिजिकल मेडिकल मेरा मतलब क्लियर होगा, तो सबसे ज्यादा खुशी हुआ था, सबसे दुखी हुआ था सर मेरिट आउट हुए थे सर। हमेशा मेरे को याद रहा कि कि एक समय ऐसा भी आया कि मतलब खुशी भी आया, उसके साथ साथ दुखी दुख भी हुआ।
क्या बात है। और वो बड़ा अच्छा बात इन्होंने कहा। देखो अभी ना यूट्यूब की बहुत सारी अवेलेबिलिटी है, बहुत सारे लोग अच्छे हैं और सभी लोग अच्छे हैं, बहुत मेहनत करते बच्चों के लिए। सभी जितने भी चैनल हैं या फिर कोई टीचर इंडिविजुअल, सभी लोग बहुत मेहनत करते हैं। अब बच्चों को ना अपना टोन पकड़ना होता, अपना फ्रिक्वेंसी पकड़ना होता, किस टीचर के साथ मैच कर रहा है। बस हाँ, आप एक गाइडेंस को, अच्छी गाइडेंस को लीजिए, मतलब कि ताकि आपको रास्ता आसानी से मिल जाए और बाकी कोई दिक्कत नहीं इसमें। और मोस्ट इंपॉर्टेंट की मैं एक हमेशा एग्जांपल देता हूँ बच्चों को, देखो समंदर का पानी बहुत ज्यादा है, लेकिन वो पानी बहुत ज्यादा यूजफुल नहीं होता है। जैसे आपका मीठा पानी होता है, आप समंदर के पानी को पी नहीं सकते। तो वैसे यूट्यूब पे ना बहुत सारा इंफॉर्मेशन है, लेकिन आपको कौन सा इंफॉर्मेशन हेल्प कर सकता है ये इंपॉर्टेंट है। और ये कभी भी ना मैं ना कोई भी जज कर सकता है, ये आपको इंडिविजुअली जज करना पड़ेगा कि आपको कैसे डिसीजन लेने हैं, क्या करने हैं। ओके, तो फिर आगे चलते हैं हम लोग लास्ट पॉइंट पे कि आपका आगे का क्या प्लान है। मतलब अभी तो ठीक है, आपका navy ssr में आपने परचम लहरा दिया, आगे का क्या प्लान है आपका कि मुझे ये अभी करना अचीवमेंट, और उनके लिए क्या-क्या प्रिपेयरिंग आपके दिमाग में ऑलरेडी है, थोड़ा सा उसको ना एक ब्रीफ एक्सप्लेनेशन दे दीजिए।
सर देखिए, मेरा सपना है कि मैं इससे ऊपर ऑफिसर लेवल में जाऊं। तो ऑफिसर लेवल तो मैंने यही सोच के रखा है कि जब मैं उसके अंदर जाऊंगा तो ऑफिसर लेवल के लिए तो मुझे ग्रेजुएशन जरूरी है सीडीएस में बैठने के लिए। तो मेरा यही टारगेट रहेगा कि मैं तैयारी नहीं छोड़ूंगा, तैयारी को कंटिन्यू रखूंगा और और हमेशा ट्राई करूंगा कि हमेशा बड़ा रैंक अचीव हो। ऑलवेज मतलब यही रहेगा कि इससे बड़ा कुछ कर पाऊं, क्योंकि रुक लाइफ में रुक रुकना नहीं चाहिए। या तो सर, क्योंकि आप देखते हैं इतना बड़ा लेवल का यूपीएससी एग्जाम है, वहां पर भी बहुत सारे ऐसे हैं जिन्होंने बीस नंबर रैंक लाया है, सौ नंबर रैंक लाया है, फिर भी वो एग्जाम में ज्वाइन करने के बाद भी एग्जाम देते हैं, एग्जाम में बैठते हैं कि इससे अच्छा मेरे को डिपार्टमेंट मिले, इससे अच्छा मैं रैंक कर पाऊँ, तो वो कभी नहीं रुकते हैं सर।
बिल्कुल, और जिंदगी में सच में रुकना भी नहीं चाहिए, कभी भी नहीं रुकना चाहिए जिंदगी में।
सर रुकना नहीं चाहिए लाइफ में। हाँ सर।
जब आप कोशिश करते रहोगे, अगर आप आगे नहीं बढ़ोगे कम से कम अपने आप को बेहतर बनाओगे, सबसे जरूरी चीज ये होती है। तो ये बड़ा अच्छा लगा आपसे बात करके और बहुत ही हेल्दी Interview था। तो आप ऐसे बात किए जैसे कि मुझे सच में लगा मैं किसी मतलब ऑफिसर रैंक के किसी कैडेट से किसी कैंडिडेट से बात कर रहा हूँ। बहुत ही सटीक जवाब दिया आपने और उम्मीद करता हूँ बच्चों को काफी हेल्प मिला होगा। अगर बच्चों आप लोगों को कोई भी लगे कि हमें और कुछ जानकारी चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं, रिप्लाई जरूर आपको जाएगा। तो कॉन्ग्रेचुलेसन बहुत ज्यादा।
सर और एक बात आपको मैं thanks करना चाहता हूँ सर, क्योंकि मैंने मैथ्स के लिए और सब्जेक्ट के लिए, लेकिन मैथ्स के लिए मैंने आपको ही फॉलो किया सर, शुरू से ही मैंने फॉलो किया आपका ही नोट्स से। मैंने जितना एग्जाम में एयरफोर्स हो, Navy हो, कोस्ट गार्ड हो, तीनों एग्जाम में आपके ही नोट्स से सर मैं पढ़ा हूँ।
Okay, thank you, thank you.
आपका मैथ्स का कंटेंट सर बहुत लाजवाब है, ये हम बोलेंगे,
ओके, तो thank you आपका बहुत ज्यादा।
क्योंकि जो उसमें ट्रिक्स वगैरह है सर, डायरेक्ट अप्लाई होता है सर। हाँ सर।
तो खैर चलिए, आप लोग हेल्प लेते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। और रंजीत जी आपको सच में बेस्ट ऑफ लक, और फ्यूचर के लिए आपको मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सीडीएस देंगे और डिपार्टमेंटल एग्जाम भी अगर आपको मौका मिले तो वो भी आप देते रहना ना। और बाकी कोई भी एग्जाम जब तक आप ट्रेनिंग पे नहीं जाते तब तक कोई अगर एग्जाम देने का आपको मौका मिलता है तो उसको छोड़ना मत, यही मैं कहूंगा।
हाँ सर।
और सभी बच्चों को ये समझाऊंगा कि लाइफ में आगे बढ़ने की कोशिश करिए। एक जगह कभी भी आप खड़े हो गए तो फिर वहां पे आप कमजोर हो जाएंगे हमेशा। कभी भी कोई भी आदमी अगर आपको एक ही जगह खड़ा कर दे कि बोले चौबीस घंटा एक महीने तक खड़े रहो तो आप थक जाओगे, लेकिन अगर चलते हुए रुकोगे कहीं फिर चलोगे तो फिर आप नहीं थकोगे। मतलब कि थोड़ी बहुत चलाई हमेशा चलती रहनी चाहिए, अपने आप को कंफर्टेबल रखने के लिए ही कम से कम। ओके, तो चलिए, thank you आपका बहुत ज्यादा धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
थैंक यू सर. जय हिंद सर।